नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel hashtag class ten पर। दोस्तों मैं हूं सूरज शर्मा और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कशन करने वाला हूं नरेशन का पार्ट नंबर फोर। दोस्तों तीन पार्ट ऑलरेडी मैंने बना करके प्लेलिस्ट में डाल दिया है, जाकर के आप वहां से देख सकते हैं या फिर उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दूंगा, वहां से भी आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में एग्जाम्पल दस एग्जाम्पल का सल्यूशन करने वाला हूं Said और said to वाले रूप से। ऑलरेडी मैंने से और से से और सेज वाले रूप से जो है मैंने बना दिया है। पार्ट वन पार्ट टू जरूर देख लीजिएगा और तीसरा पार्ट यदि आप नहीं देखें तो इस वीडियो को देखने से पहले आपको तीसरा पार्ट जरूर देखना चाहिए, नहीं तो आपको ये एग्जाम्पल समझ में नहीं आने वाला है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शानदार तरीका से फटाफट शुरुआत करते हैं। दोस्तों देखिए एग्जाम्पल है, क्वेश्चन है, he said to me comma I am your friend. दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट कहते हैं कि हम कौन सा बुक लें, तो दोस्तों आपको, आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से सीखने के लिए, बेसिक टू एडवांस सीखने के लिए ऑक्सफोर्ड करेंट english grammar ले लेना चाहिए। उसी से मैं आप लोगों को एग्जाम्पल और एक्सरसाइज कराने वाला हूँ। ठीक है, उसके बाद एडवांस लेवल पर आप लोगों को मैं क्वेश्चन दूंगा और अपना नोट्स बनाते जाना है। ठीक है, तो चलिए ध्यान से देखिएगा कैसे बनाते हैं। दोस्तों ही है तो ही देना है, said to को यहाँ पे बदल देना है, मैंने आप लोगों को बताया था। Said to को टोल्ड में बदलना है, उसके बाद मी है तो मी, कॉमा आ जाता है तो कॉमा के बदले में दैट देना है, मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा है। उसके बाद ध्यान दीजिए दोस्तों, आई है, आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार होता है, सब्जेक्ट एकदम शुरू वाला होता है, तो आई को बदलना है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार। सब्जेक्ट में ही है तो यहाँ पे आ जाएगा आपको ही, आई के जगह पे क्या आएगा ही। क्यों आया? क्योंकि आई बदलता है। किसके अनुसार बदलता है? तो आई होता है first person, first person subject के अनुसार बदलता है। सब्जेक्ट में ही है तो यहाँ पे ही देना है। ऐसा मैंने ऑलरेडी आपको बिल्कुल जीरो से पार्ट वन में बता दिया है। ठीक है, छोटा छोटा वीडियो है, जरूर देख लीजिएगा। और आई के साथ एम लगा है तो ही के साथ दोस्तों इज लगेगा, और योर होता है सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट क्या होता है? जो कॉमा से पहले होता है दोस्तों, कॉमा से पहले मी है और यहाँ पे you second person object के अनुसार मी, तो दोस्तों यहाँ पे मी दे देते हैं। लेकिन क्या मी जो है देना संभव है? नहीं दोस्तों, क्योंकि मी जो होता है वह लास्ट वाला होता है आई का, और योर है बीच वाला यू का। अगर योर बीच वाला है तो मी का भी बीच वाला लेना है, तो मी का बीच वाला माई होता है। ठीक है, फ्रेंड नहीं बदलेगा तो फ्रेंड का फ्रेंड रह जाएगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये बातें समझ में आ गया होगा, ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही आसान तरीका से समझ में आ जाएगा। दे को चेंज नहीं करना है तो दे, Said to मिल गया तो यहाँ पे हमेशा टोल्ड लिखिए, अस है तो अस, कॉमा के बदले में हमेशा दैट लगाना है। वी होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में दे है तो यहाँ पे दे लेना है, वी बीच वाला है तो दे भी बीच वाला लिए, ठीक है। वी के साथ आर लगा तो दे के साथ भी आर लगेगा। गिविंग को तो कभी चेंज नहीं करना है, नहीं बोले हैं तो गिविंग का गिविंग। You दोस्तों यहाँ पे you second person object के अनुसार, ऑब्जेक्ट है आपका कॉमा से ठीक जो पहले होता है तो ऑब्जेक्ट है अस, तो चलिए यहाँ जब तक अस रखते हैं। अब चेक कीजिए, you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट हमने रख दिया। दोस्तों यू के साथ is are am was were कुछ भी नहीं आया तो इसका मतलब you last वाला है तो अस का भी लास्ट वाला लेना है। अस का लास्ट वाला अस ही होता है क्योंकि ये वी का लास्ट वाला अस है और यू का लास्ट वाला यू, इसलिए you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में अस है तो यहाँ भी अस होगा, ठीक है। ए है तो ए। उसके बाद दोस्तों नाइस प्रेजेंट, तो लिखेंगे नाइस प्रेजेंट, ठीक है, बिल्कुल बेसिक लेवल से हो गया। अब देखते हैं तीसरा क्या कहता है। तीसरा है the child यानी बच्चा, said to है तो यानी कि टोल्ड में बदल दीजिए इसको। His mother है तो his mother, M O T H E R mother, comma के बदले में आपको हमेशा दैट रखना है Said वाले रूप में। आई होता है फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार, सब्जेक्ट में यहाँ देख लीजिए बच्चा है यानी बच्चा लड़का के बारे में कह रहा है तो इसके बदले में हम ही ले सकते हैं। लड़का क्या है, ही है, वह, तो ही ले लेंगे। तो आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार बदलेगा तो ये पूरा the child के बदले में हम लोग ले लेंगे ही। यहाँ पे the child भी दे सकते हैं, दिक्कत नहीं होगा, लेकिन जब आप बेसिक लेवल में है तो the child दे सकते हैं ही के जगह पे, अगर समझ में आ रहा है तो ही भी दे सकते हैं, जो चाहिए वो दे सकते हैं, ठीक है। आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार the child और लड़का है इसलिए हमने ही ले लिए, तो दोनों में से कोई एक लीजिएगा। आई के साथ सेल लगा है तो ही के साथ विल लगेगा, ओबे, और you last वाला है, you second person होता है ऑब्जेक्ट के अनुसार, कॉमा से जो पहले होता है वह ऑब्जेक्ट होता है। तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट आपका his mother है, तो यहाँ his mother यानी कि क्या है दोस्तों, तो ये गर्ल के कैटेगरी में आता है यानी कि ये स्त्रीलिंग है, तो ही के लिए हम ले सकते हैं सी, सॉरी दोस्तों his mother के लिए ले सकते हैं सी, और यू है लास्ट वाला तो सी का लास्ट वाला होता है हर, तो यहाँ ले लीजिए हर, ठीक है, हो गया आंसर। उम्मीद करता हूँ कि ये तीन क्वेश्चन आप लोगों को समझ में आ गया होगा। टोटल दस क्वेश्चन बताऊंगा, पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं, ध्यान से देखिएगा दोस्तों।
She said to me, तो said to सी को नहीं बदलना है, सी said to को बना दीजिए टोल्ड, मी है तो मी, कॉमा के बदले दैट लगाना है। आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट में सी है तो सी, आई के साथ एम लगा तो सी के साथ इज लगेगा, टू है तो टू, हेल्प है तो हेल्प, क्योंकि ये सब चेंज नहीं करना। लास्ट में you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में मी है तो यहाँ मी रखिए, you last वाला है और मी भी लास्ट वाला है तो यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ देखते हैं मोहन, क्योंकि शुरू में कॉमा से पहले जो रहता है उसको चेंज नहीं करना है। मोहन said to है तो said to को बोले हैं चेंज करने के लिए टोल्ड में, हर है तो हर, कॉमा के बदले में लगाइए that. I first person subject के अनुसार है मोहन, तो मोहन के लिए ले लेंगे ही। अगर आप बेसिक में हैं तो मोहन भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मोहन दीजिए, अगर आपको समझ में आ गया है तो ही देना है। ठीक है, आई के साथ लव तो ही के साथ हो जाएगा लव्स। अब यहाँ दोस्तों केस आ गया, एस और एस कहाँ पे लगेगा, तो दोस्तों जहाँ पे भी आपको थर्ड पर्सन का singular number, third person, third person का सिंगुलर नंबर आपको अगर मिलता है, सिंगुलर नंबर अगर मिलता है तो वहाँ पे एस या ई एस आपको लगाना है। ठीक है, थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर जहाँ पे आपको मिलता है। अब ये थर्ड पर्सन होता क्या है तो ध्यान दीजिएगा, जहाँ पे ही मिल जाए, सी मिल जाए, इट मिल जाए या राम मिल जाए या किसी एक आदमी का नाम मिल जाए तो उसे समझ लीजिएगा कि दोस्तों वह आपका थर्ड पर्सन है और थर्ड पर्सन में एस और ई एस लगता है थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर में। सिंगुलर नंबर वह होता है जो एक वचन होता है, जिससे एक का बोध होता है। ठीक है, तो यहाँ ही, ही लव, तो यहाँ लव्स हो जाएगा क्योंकि ही थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर है इसलिए लव्स हो जाएगा। ठीक है, और you second person होता है ऑब्जेक्ट के अनुसार, ऑब्जेक्ट में हर है तो यहाँ पे हर देना है। You last वाला और हर भी लास्ट वाला होता है इसलिए यही आंसर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ देखिए दोस्तों सी said to को फिर बदल दीजिए टोल्ड में, उसके बाद मी, कॉमा के बदले में लगाइए that. I first person subject के अनुसार सब्जेक्ट में सी है तो यहाँ देना पड़ेगा सी। वांट है तो वांट लगाइए, सी थर्ड पर्सन का सिंगुलर नंबर है तो वांट्स लग जाएगा। टू है टू, गिव का गिव देना है और यू, यहाँ पे यू देखिए लास्ट वाला है, यू के साथ is are am was were कुछ नहीं आया है तो you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में मी है तो यहाँ पे रखना है यू के जगह पे मी, और दोस्तों you last वाला और मी भी लास्ट वाला है इसलिए मी हो जाएगा। और माई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट में सी है तो दोस्तों माई है बीच वाला तो सी का बीच वाला यहाँ पे रखना है, सी का बीच वाला होता है हर, पेन है तो पेन रखना है और ये आपका आंसर हो गया। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको चार पाँच छः समझ में आ गया होगा। चलिए अगला देख लेते हैं।
ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ही said to मी है तो यहाँ देंगे ही said to को बदलिए टोल्ड में, तो ही टोल्ड मी है और कॉमा के बदले में लगाना क्या है, that. I first person subject के अनुसार ही है तो यहाँ पे देना पड़ेगा ही। कैन है दोस्तों, Said रहता है और कैन रहता है, कैन को किस में बदलना है, कुड में, मैंने आपको पार्ट थ्री में बता रखा है। डिफीट का डिफीट और you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में मी है तो यहाँ पे रखना है मी। You last वाला और मी भी लास्ट वाला होता है, इसका मतलब सही है, यही आंसर हो जाएगा। आठ का देखिए दोस्तों, सीता Said to को बदल देंगे टोल्ड में और राम है तो राम, कॉमा के बदले लगाना है दैट और you second person object के अनुसार ऑब्जेक्ट में राम है, अगर आप बेसिक लेवल में है तो राम दे सकते हैं, नहीं तो राम के बदले आप ही यूज कीजिए, ठीक है, ही दीजिए या फिर राम दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो ही शुड का शुड नो चेंज, हेल्प का हेल्प, यहाँ पे एस और यस नहीं लगाना है क्योंकि हेल्प से पहले शुड है, कैन कुड कुछ भी आ जाए तो नहीं लगाना है। मी फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट में सीता है तो यहाँ पे सीता के लिए ले लेंगे सी, और मी होता है लास्ट वाला तो सी का लास्ट वाला होता है हर दोस्तों, तो हर देना है, ठीक है। नहीं समझे ध्यान दीजिएगा। मी फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट में सीता, सीता लड़की है तो लड़की के लिए हम यूज करेंगे सी, और मी लास्ट वाला है इसलिए सी का भी लास्ट वाला हर होता है, ठीक है। नौमा देखिए, ही Said को दोस्तों या तो Said रहने दीजिए या फिर टोल्ड दीजिए, दोनों हो सकता है यहाँ पे इस स्थिति में, क्योंकि Said के बाद कुछ भी नहीं है तो Said या टोल्ड दोनों दे सकते हैं। कॉमा के बदले दैट रखिए। आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार सब्जेक्ट में ही है तो यहाँ पे ही सेल है, आई के साथ सेल तो ही के साथ लगेगा विल, लेकिन बोले हैं आपको विल को वुड में बदल देना है, तो विल को बदल दिए किस में, वुड में, ठीक है, क्योंकि ही के साथ विल लगा और विल का हो जाएगा वुड। बी प्लेइंग, तो दोस्तों बी प्लेइंग विथ, विथ तो चेंज नहीं करना है, और हिम होता है थर्ड पर्सन इसलिए ये भी चेंज नहीं होगा। दसवां है दोस्तों राम Said to, तो यहाँ पे बदल देंगे टोल्ड, यहाँ पे Said नहीं रखना है टोल्ड क्योंकि टू आ गया है, ऐसा मैंने बता रखा है आप लोगों को। गीता कॉमा के बदले में that, I first person subject के अनुसार दोस्तों राम है तो यहाँ पे राम दे दीजिए, या फिर आई फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अनुसार राम, तो राम के बदले में हम ही ले सकते हैं, ठीक है। और आई के साथ एम लगा तो ही के साथ क्या लगा, राम के साथ या ही के साथ क्या लगेगा, इज, लेकिन दोस्तों यहाँ Said वाला रूप है तो इज का रूप हो जाएगा वाज, ठीक है, वाज। नॉट का क्या होगा, नॉट, गोइंग है तो गोइंग, और टू का टू नहीं चेंज करना है, हेल्प का भी चेंज नहीं होगा। यू सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार ऑब्जेक्ट में गीता है तो गीता एक लड़की है और लड़की के लिए हम सी लेंगे। यू लास्ट वाला है क्योंकि यू के साथ is are am was were कुछ नहीं आया है तो यू लास्ट वाला है। तो यू सेकेंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अनुसार गीता, और गीता के लिए ले लेंगे क्या, सी, तो सी का लास्ट वाला क्या होता है, हर होता है। यही इसका आंसर हो गया। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये 10 एग्जाम्पल जो है Said और said to से क्वेश्चन जो था आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीका से समझ में आ गया होगा। फिर भी किसी भी सवाल में आपको कोई कंफ्यूजन लगा हो, समझ में नहीं आया हो, तो कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइए, मैं आप लोगों के कमेंट को देखते हुए आपका सल्यूशन ज़रूर बताऊंगा। और दोस्तों इसके बाद मैं एक्सरसाइज 75 बताने वाला हूं, जिसमें दोस्तों टोटल क्वेश्चन है 26, यानी कि 26 सवाल है। तो एक पार्ट में 13 सवाल मैं नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं, यानी कि पार्ट 5 में। दोस्तों किस बुक से, तो बुक है current Oxford current English grammar, ठीक है। और उसमें मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूं क्या, नरेशन में Direct और Indirect Speech, ठीक है, जिसका पेज नंबर है 289। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि मेरी सारी बातें आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, और हमारे चैनल पर नए सब्सक्राइबर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब किया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।